आज किस वीडियो में हमारी जो के टेमार से उसके जो फ्रंट शोकप्स है यूएजज़ फोक्स उसके उपर इंस्ट्रो करने वाले है यूएज़ वेप्स और इसकी जो डाइमेंशन है वो है 12 इंटू 16 और इसकी जो प्राइज है वह 150 रूपीज यह वाला काफी डिसकाउंट रेट में मुझे अमेज़न पर मिल रहा था तो मैंने इसको पर्जिस कर लिया है 150 रूपीज में 12 इंटू 16 और चलिए इसको इंस्ट्ल करते हमारी जो के सब्सक्राइब करेंगे हमारी KTM RC के अंदर गोल्ड वैप और आप देख सकते हैं यहां पर पहले से ही मैंने यहां पर कार्बन फाइबर वैप इसको कराया था बट यह अच्छा नहीं लगता उतना भी सो हम यहां पर गोल्डन वैप कराएंगे इसके ऊपर सो चलिए इसको करते हैं तो फ्रेंड सबसे पहले मैंने जो यहां पर इस पर वैप किया था वो कार्वन फाइबर का है और यह वाला जो वैप बहुत ही अच्छी तरह के स्टीक हो गया था और निकालने में बहुत ही प्राब्लम हो रही है इसको इसको निकालते इसको निकालने के बाद हम ज़ाएंगे इसके ऊपर, तो फ्रेंड्स हमने कुछ इस तरह से इसके जो cutouts कर लिए है इसको cuts कर लिए है, इसके size के हिसाब से, और अभी हम इसको install करते है है, और इसका wrap निकल चुका है है, और यहाँ पर इस तो फ्रेंड्स मुझे कुछ उतना जादा knowledge नहीं है, wrapping के मतलब यह वाले इसमें व्याप कैसे करते हैं सो मैंने मेरी हिसाफ से कुछ किया है सो अभी मैंने इसको बीच में से कट कर लिया और साइड में से कर लिया है क्योंकि जब हम साइड में से यह वाला जो पेपर डालेंगे वो किस की उपर स्टिक हो सकता है तो इसके वज़े से यह स्टिक ने होगा और हम अच्छे से इसको व्रैप कर पाएंगे तो अभी हम हमारे व्राप लेते इसको अच्छे से स्टिक कर लेते अग्पस कर लेकर विंगः स्टिक कर दो तूंग narrative कि अराफ। चुछ, झाल हो जाए। कि अराफ। लंग तो आप देख सकते हैं मैंने इसको वैप कर दिया है और यह अब भी काफी अच्छा लग रहा है लुक में तो फ्रेंड जैसा कि हमने हमारी जो शौकब्स उसके उपर जो है गोल्डन वैप करवा लिया है और इसका जो लुक है वह बहुत ही प्यार लग रहा है बहुत ही इनांस हो गया इसका लुक और यह दिखने में भी बहुत ही अट्रेक्ट्व लिख रही है दूर से देखे तो अभी आप देख सकते हैं कि इसको हमने गोल्डन वैप किया है तो दूर से बहुत ही ज़्यादा अट्रेक्ट्व दिखती है और इसका जो लुक है वह बहुत ही ज़्यादा इंप्रू हो गया है तो आयोग आपके वाले जो वीडियो है वह इंफॉर्मेटिव लगा होगा अगर यह आपको वीडियो ज़रा सब्सक्राइब कीजिए और मिलते अगले वीडियो में